Good morning student, today the next topic and last topic of our syllabus. तो बेटा इसके बाद आपका सिलेबस फिनिश हो जाएगा, एक चैप्टर और रह जाएगा आपका बायो का, तो वो चैप्टर आपके असाइनमेंट में है, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग मैं बच्चों को टॉपिक अलाउट कर दूंगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आपने एक्टिविटी कंप्लीट करना है। ओके बेटा, सबसे पहले है रेट ऑफ डूइंग वर्क। याद रखना बेटा, rate of doing work means होता है power. तो सबसे पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, what what is meant by power. तो power क्या होता है, ठीक है बेटा, हमने वर्क कर लिया, एनर्जी कर लिया और अब लास्ट कर रहे हैं power. Power in science define as rate of doing work, मतलब कितना रेट से आप किसी वर्क को कर रहे हो उसको क्या कहते हैं बेटा, power कहते हैं। याद रखना power बराबर होता है कितना तो, अम, मतलब कितना आपने वर्क डन किया और कितने टाइम में आपने किया। इसे आप लिख सकते हो P equal to W upon T। W क्या है वर्क डन, और T क्या है टाइम, और P क्या है power. Power may be also defined as the amount of work done in a one unit of time, मतलब कितना अमाउंट ऑफ वर्क डन एक unit ऑफ टाइम में किया गया। याद रखना बेटा ये स्केलर क्वांटिटी होता है। When a body is move with a certain velocity, याद, ठीक है बेटा, जब भी बॉडी मूव करेगा किसी सर्टन वेलोसिटी, वेलोसिटी मतलब किसी स्पीड से मूव कर रहा होगा विद रिस्पेक्ट टू किसी टाइम। देखो बेटा, अब देखो वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट, स्पीड, थोड़ा थोड़ा सब में मतलब कि डिफरेंस होता है, ठीक है। अब ये नहीं होता है वेलोसिटी की जगह आप स्पीड लिख दो, स्पीड का जगह एक्सेलरेशन लिख दो, ठीक है। तो सबका डेफिनेशन में थोड़ा थोड़ा चेंजेस होता है, इसलिए वेलोसिटी मतलब आपने वेलोसिटी ही लिखना है, ठीक है बेटा। Acceleration with respect to time को हम बोलते हैं वेलोसिटी, ठीक है। When a body move with a certain velocity, और ऐसे लिख सकते हैं या तो when, when a body moving with certain velocity, यही वाला करो आप, पहला वाला ही करो, दूसरे वाले की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, एक क्योंकि और लिखा ना कोई एक करना है, ठीक है। उसके बाद देखो बेटा वर्क डन किसके बराबर होता है, वर्क डन देखो अब यहाँ पे W equal to F into S है। F into S का मतलब क्या है, जब मैं, मैं किसमें बात कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल सरफेस में बात कर रहा हूँ ना, वर्क डन बराबर था force into force into displacement होता है। अब देखो डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या होता है, distance move by body in a direction of force, मतलब जिस डायरेक्शन में देखो इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है और बॉडी भी इसी डायरेक्शन मूव कर रहा है, ठीक है बेटा। तो W equal to F F into S हो गया। तो ये एक, एक बात और बच्चे, power किसके बराबर होता है, power बराबर होता है F into S upon time. Power किसके बराबर होता है, F into S upon time. देखो क्यों, ध्यान दो, power बराबर होता है वर्क डन अपॉन टाइम, तो वर्क डन बराबर होता है एफ इंटू एस, तो उसकी जगह पुट कर दो, ठीक है बेटा। ये आपका आ गया power का। Power को अगर आप और मतलब कि मतलब कि जब power को आप और तोड़ के लिखोगे, क्योंकि power बराबर होता है work done upon time, work done तो एफ, एफ इंटू एस होता है। तो ये बेटा <clears throat> actual में आ गया। अब इसमें देखो आप टाइम निकाल सकते हो। अब देखो मान लो यहाँ Numerical आता है, ठीक है, कोई भी, तो इसमें देखो आप power निकाल सकते हो, फोर्स, डिस्प्लेसमेंट और टाइम, कुछ भी निकाल सकते हो, बस रीअरेंज करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है बट एस अपॉन टी, मतलब डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम इक्वल होता है, सॉरी मैंने एक्सेलरेशन बोल दिया था ऊपर में, displacement with respect to time होता है वेलोसिटी, ठीक है बेटा। पर आपको पता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम किसके इक्वल होता है, वेलोसिटी के। तो इसका मतलब क्या है बेटा, ये जो होता है ना एस अपॉन टी होता है वेलोसिटी के बराबर। तो आप क्या लिख दोगे, तो आप फिर ऐसे लिख सकते हो power equal to force into velocity, ठीक है बेटा। तो इसका मतलब power का दूसरा डेफिनेशन क्या होगा, फोर्स इंटू वेलोसिटी। क्लियर है यहाँ तक। When a body is raise to the height at, मतलब मान लो कि किसी बॉडी को मैं कुछ ऊंचाई पे लेके जा रहा हूँ, ठीक है। ये जो देखो पहला वाला जो कंडीशन किया ये मैंने हॉरिजॉन्टल सरफेस के पे किया था, इस करके एफ इंटू एस हुआ। जब हम हाइट पर करेंगे तो एम जी एच, ये तो आपको ही पता है, पहले ही मैंने बताया हुआ, तो वर्क डन क्या होगा, M G H upon T. Clear है यहाँ तक। unit ऑफ power क्या होता है, देखो पा-, power का unit क्या होता है, power बराबर होता है work done upon time taken. Therefore the unit of power depend upon the unit of work done and time taken. इसका मतलब क्या है कि unit ऑफ power किस पे डिपेंड करता है, कितना unit है वर्क डन का और टाइम का, ठीक है बेटा। तो आपने क्या करना है, जो जो unit है, unit ऑफ वर्क डन जो है और unit ऑफ टाइम जो है, उसको उसके उस, उन, उनके पोजीशन पे लिख दो। unit ऑफ वर्क डन होता है वन जाउल और unit ऑफ टाइम होता है वन सेकंड। इसका मतलब क्या हुआ, unit ऑफ power क्या हो गया, जाउल सेकंड इनवर्स। क्या होता है unit of power, joule second inverse. Clear आपको यहां तक। इसके बाद देखो इसका मतलब क्या होगा, the unit of joule per second is called watt. याद रखना बेटा, देखो मैंने आपको बताया था ना कि जैसे जैसे अब आगे आगे जाते जाओगे वो आगे आगे फर्दर थोड़ा थोड़ा चेंज होता जाएगा। जैसे पि-, पिछले वाले में था ना, पहले हमने एनर्जी को बाद में जाउल में कन्वर्ट किया था, याद होगा पीछे आपने एनर्जी में देखा था कि एनर्जी वाले में भी हमने जाउल में कन्वर्ट किया था। उसी तरह बेटा यहाँ क्या होता है, जाउल पर सेकेंड क्या होता है बेटा एक्चुअल में वॉट, ठीक है, joule per second equal to watt होता है, ठीक है। तो ऐसा unit ऑफ power हम क्या लिख सकते हैं, वॉट, ठीक है। ऐसा unit power को हम जाउल पर सेकंड भी लिख सकते हैं या वॉट भी लिख सकते हैं, जो मर्जी आप लिख दो, दोनों बराबर होता है। क्लियर है यहाँ तक। इसके बाद देखो next condition, when a body work at a rate of one joule per second then its power is one watt, ठीक है बेटा। ये वन what का डेफिनेशन है। जब बॉडी, जब भी बॉडी वर्क करेगा रेट ऑफ वन जाउल, ठीक है बेटा, एक जाउल पर सेकंड के हिसाब से जब बॉडी वर्क करेगा तो उसका power किसके बराबर होगा, वन वाट के होगा, ठीक है बेटा। याद रखना the bigger unit of watt को क्या लिखते हैं हम, किलो वाट, ठीक है। वॉट छोटा unit होता है, किलो वाट बड़ा unit होता है। जैसे देखो ग्राम छोटा unit, किलोग्राम बड़ा होता है ना, उसे उसी तरह ये होता है, वॉट छोटा unit, और किलोवाट बड़ा unit, ठीक है बेटा। और उससे बड़ा होता है मेगावाट, उससे बड़ा होता है गीगावाट। किलोवाट सबसे छोटा होता है वॉट, किलोवाट, मेगावाट और गीगावाट, ठीक है। इसके बाद इन्होंने कन्वर्जन दिया हुआ है, एक किलोवाट होता है हजार वाट के बराबर, ठीक है। एक मेगावाट होता है, एक मेगावाट होता है बेटा ten raise to power six watt के बराबर। टेन रेस टू power six का वाट का मतलब समझ रहे हो, एक के आगे छह जीरो, और एक गीगावाट होता है टेन रेस टू power nine, यानी एक के आगे नौ जीरो, ठीक है बेटा। ये आपको पता होना चाहिए ताकि अगर Numerical इसके रिगार्डिंग कुछ भी आता है तो आपको ईजी रहे सॉल्व करना। ये आपको लर्न करना पड़ेगा यहाँ से लेकर यहाँ तक, क्लियर है। The unit of power in a British engineering system is horse power, ठीक है बेटा। अब ये तो सिंपल लैंग्वेज में मैंने बोला आपको, ठीक है बेटा। अब ब्रिटिश इंजीनियरिंग सिस्टम का मतलब क्या होता है, देखो मेनली जितने भी चीजें हैं, चाहे वो Science में हो, चाहे वो, क्योंकि देखो इंग्लैंड ने मेनली सभी कंट्रीज पे क्या किया था, राज किया था, चाहे इंडिया हो, अमेरिका हो, कनाडा हो, ठीक है, नेपाल छोड़ के तकरीबन सब पे राज किया था। इस करके ऑल ओवर वर्ल्ड में उन्होंने अराउंड हंड्रेड प्लस कंट्रीज पे राज किया। इसका मतलब क्या है कि जब वो वहाँ से गए, मतलब वहाँ से जब वो कंट्री आज़ाद हुई, तो ब्रिटिश सिस्टम्स मतलब कि अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए कई सारी चीज़ें यूज हो रही थी। तभी आजकल अ-, अभी भी Science में मान लो या किसी भी चीज़ में अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई चीज़ें ही यूज हो रहा है। जैसे कि बेटा एक एग्जांपल ये भी है, हॉर्स power, ठीक है। ब्रिटिश इंजीनियरिंग सिस्टम में power को बोलते हैं हॉर्स power से, यानी कि एचपी, ठीक है। और इवन आपके जो गाड़ियां आती ना, सीसी बोलते हैं ना, कितने सीसी की है, 500 सीसी, 1000 सीसी, ठीक है। तो उसी तरह जो मतलब कि मैंने तो बाइक की बात किया, वही अगर आपकी कार होगा तो उनमें बेटा क्या कहते हैं, power पूछते हैं, तो वो अब वो, वो क्या पूछते हैं, power का। तो power कितना होता है, हॉर्स power, ठीक है बेटा। जितना ज़्यादा हॉर्स power होगा उतना ज़्यादा पावरफुल आपकी गाड़ी होगी। याद रखना बेटा, एक हॉर्स power बराबर होता है 746 वॉट का। एक हॉर्स power कितने बराबर होता है, 746 वॉट, यानी कि 0.46 किलो वाट, ठीक है। एक Numerical है इसके बाद, छोटा सा ही है। With the help of graph given alongside calculate the power of the lamp, ठीक है बेटा। अब आपको देखो, अब ध्यान से देखो बेटा, यहाँ आपको ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है बेटा। ये जो नीचे दिया हुआ है ये वाला पूरा, ये वाला, ये वाला, ये वाला सिस्टम, ये है टाइम और ये क्या है, power. ये देखो यहाँ जीरो है, यहाँ देखो ये जीरो है, time 1 second, time 2 second, यहाँ देखो power 0, power 20, power 40, power 60, power 80। अब ध्यान से देखो, एक लाइन मारा हुआ, इस लाइन को बेटा बोलते हैं ओरिजिन से पास हुआ। ओरिजिन से पास होने का मतलब क्या है बेटा, जब कोई भी लाइन जीरो से पास हो, जीरो मतलब इन बिटवीन, ठीक है बेटा, ये जीरो है ना, जीरो पॉइंट यहां से पास हो, इसे बोलते हैं ओ-, ओ-, ओरिजिन से लाइन पास हुआ। अब ध्यान देखो, बार ग्राफ वाले सम सभी बच्चों ने किया होगा, ये, ये देख क्या कर रहे हैं, ये देख 80 से जुड़ के बिल्कुल नीचे जा रहा है, यानी कि मतलब क्या है, power 80 है, टाइम वन सेकेंड है। इसका मतलब आ, आपने बस बेटा क्या करना है, आपने इस ग्राफ की हेल्प से इसको कैसे निकालना है। power बराबर होता है slope of the straight line in plot. याद रखना, कभी भी ग्राफ के हेल्प से आपको कुछ निकालने बोले तो आपने जस्ट उसका स्लोप निकालना है। स्लोप निकालने के लिए आपने क्या करना है, ये देखो ये लाइन डॉटेड आपको पहले से आएगा, इसका मतलब power 80 है, टाइम वन सेकंड में power 80 है, ठीक है बेटा। तो इसका मतलब क्या है, power इक्वल टू क्या है, 80, टाइम कितना, वन सेकंड, ठीक है बेटा। ओके, अब ये E two minus E one या T two minus T one क्यों दिया हुआ, अगर मान लो आपको दो दिया होता, एक यहाँ पे दिया होता और एक यहाँ पे दिया होता, और उनमें डिफरेंस निकालने बोलते तो ये, ये यूज करते हैं, ठीक है। ये चाहे ये चाहे स्किप भी कर दोगे तो सीधा लिख दोगे power 80 by one second, और जब इसको सॉल्व किया तो ये आ गया आपके पास 80 जाउल सेकंड इनवर्स, यानी कि 80 वॉट आ गया। क्लियर है। इसका नेक्स्ट है बेटा आपका Numerical, a woman pulls a bucket of water of the total mass, उसका ए वुमेन क्या कर रही है, पुल कर रही है बकेट ऑफ वाटर को, जिसका टोटल मास कितना, पांच kilogram, from a well which is, देखो बेटा फ्रॉम ए वेल का मतलब क्या है कि एक कुआं में से एक औरत एक बकेट में से, आपको मैं सब दोबारा करा देता हूँ, एक औरत है, ठीक है बेटा, वो क्या कर रही है, एक कुआं में से पांच किलोग्राम वाला बकेट खींच रही है, ठीक है बेटा, और वो जो कुआं है बेटा वो दस मीटर डीप है, ठीक है बेटा, वो कुआं दस मीटर डीप है, मास आपको फाइव किलोग्राम दिया हुआ है, टाइम कितने टाइम में कर रही है वो टेन सेकंड, यानी टाइम दिया हुआ है, मास दिया हुआ है, और आपको वो कितना डीप है यानी कि हाइट दिया हुआ है, ठीक है, हाइट, टाइम और मास दिया हुआ है। कैलकुलेट करना है power को, याद रखना एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या है, टेन मीटर सेकंड इनवर्स, ठीक है बेटा, टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ठीक है। तो इसमें क्योंकि कुआं क्या होता है बेटा, इसमें अब ये देखो कुआं में मान लो बकेट है ये, ठीक है, इस ये इसका वेट है पांच के जी, हाइट कितना है, हाइट कितना है टेन मीटर, इसका मतलब ये क्या है, वर्टिकल है, वर्टिकल में हम क्या यूज करेंगे, एच, ठीक है बेटा, मास ये इतना है फाइव के जी, ये टेन मीटर है, टाइम टेन सेकेंड है, एक्सेलरेशन ड्यू ग्रेविटी ये है, टोटल वर्क डन क्या होता है एम जी एच के बराबर होता है, जो जो दिया पुट कर दो, कर दिया पुट आपने। अब देखो मैंने क्या निकालना है, power, power निकालने का देखो power निकालने में क्या होता है बेटा, work done upon time, work done कितना आया आपको पास, वर्क डन ये सारा लिख दो, इसको चाहे सॉल्व कर लो, करना है तो कर लो, नहीं तो रुक जाओ, इकट्ठे कर लेना। ये लिख दिया आपने, टाइम कितना टेन सेकंड लिख दिया, ठीक है बेटा, टेन से टेन कट गया, बाकी सब सॉल्व किया, आपके पास क्या आ गया फिफ्टी जाउल सेकंड इनवर्स या फिफ्टी वॉट। क्लियर है यहाँ तक, ये Numerical भी क्लियर है आपको।
This is the last topic of our syllabus, your syllabus. What is the commercial unit of energy? Commercial unit of energy क्या है? The unit of joule is too small for the experiencing large quantity of energy. ठीक है बेटा, सबसे पहले ये क्या बात कर रहे हैं कि unit ऑफ जाउल जो है बेटा काफी ज्यादा छोटा है, ठीक है, लार्ज क्वांटिटी ऑफ एनर्जी को एक्सपीरियंस करने के लिए, ठीक है। तो कमर्शियली जाउल वर्ड नहीं यूज करते, ठीक है, जाउल तो काफी छोटा चीज है, ठीक है। जैसे अब, अब देखो, आप किसी कंपनी में गए हो तो वहाँ ये थोड़ा बोलोगे कि मुझे 10 ग्राम चीनी दे दो, अगर बहुत बड़ी शुगर मिल रहा है वहाँ जाके 10 ग्राम चीनी थोड़ा मांगोगे, एटलीस्ट आपको वहाँ से 50 किलो की बोरी लेनी ही पड़ेगी, उससे नीचे वो आपको देंगे ही नहीं, ठीक है। वहाँ पे लूज चीनी मिलता ही, वहाँ पे कम से कम बोरी लेनी पड़ेगी आपको। उसी तरह जाउल वर्ड तो हम पढ़ने में तो ठीक है, पढ़ रहे हो, कैलकुलेशन कर रहे हो, Numerical निकाल रहे हो, ठीक है, बट एक कंपनी में जाके, यानी जो बड़े बड़े कंपनी है यहाँ पे, जहाँ पे इले-, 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 मतलब आपके घर में मीटर लगी इलेक्ट्रिसिटी की, तो वहाँ पे जाउल में तो बिजली बिल आएगा नहीं, आपने, आपने इस महीने 1 लाख जाउल यूज किया, ठीक है। तो वो क्या वर्ड यूज करते हैं, kilo watt per hour, K W H, ठीक है बेटा। तो कमर्शियल unit क्या है इसका, किलो वाट पर आवर, मतलब एक घंटे में कितना किलो वाट आपने यूज किया। 1 kilo watt per hour energy is the energy use by a machine in 1 hour, मतलब एक घंटे में उसने कितनी एनर्जी यूज किया। If if is if it consume energy at the rate of 100 joule per second, मान लो कि उसने 100 जाउल पर सेकेंड के हिसाब से एनर्जी यूज किया, ठीक है बेटा, मतलब एक सेकेंड में हन-, 100 वाट उसने एनर्जी यूज किया, इसका मतलब क्या, 1 किलो वाट और इक्वल हुआ बेटा 1 kilo watt into 1 hour. और देखो उसने क्या किया, हंड्रेड, सॉरी हंड्रेड नहीं, 1000 जाउल पर सेकेंड यूज किया ना, 1000 जाउल, ठीक है बेटा। अब देखो जहाँ जहाँ जो जो दिया है, वन, वन आवर किसके बराबर होता है, 60 मिनट, ठीक है बेटा, 60 मिनट इंटू 60 सेकेंड, ठीक है। मैंने क्या किया, 60, देखो मैंने अब देखो ये किसमें बात कर रहे हैं, 1000 जाउल पर सेकेंड, यानी कि मैंने क्या किया, यहाँ पे क्या दिया, 1 आवर दिया हुआ ना, इसको उन्होंने सेकंड में कन्वर्ट किया। सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेगा, 60 मिनट को 60 सेकंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। 1 किलो वाट क्या होता है, 1000 जाउल। इन सबको जब आपने सॉल्व किया तो आपके पास आ-, आंसर क्या हुआ कि एक घंटे में वो कितना जाउल यूज करेगा, इतना, यानी कि 3.6 ten raised to power 6 joule. I think बेटा क्लियर होगा, ठीक है आपको। ओके बेटा, तो आज मैं आपको इसके साथ साथ इस चैप्टर के नोट्स भी सेंड कर दूँगा, ठीक है। इसके बाद बेटा आपका ये वाला चैप्टर फिनिश, सिलेबस भी फिनिश। अब नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड हमने क्या करना है, सबसे पहले मैं आपको सबसे पहले बेटा हम फिजिक्स की ही रिवीजन करेंगे, ठीक है। फिजिक्स के चार चैप्टर हैं, केमिस्ट्री के तीन है, बायो के तीन, यानी फिजिक्स का वेटेज थोड़ा ज़्यादा है उनके मुकाबले, ठीक है। हाँ, बायो में है तो चार, बट एक चैप्टर आपके असाइनमेंट में है, ठीक है। तो उनमें मैं टॉपिक डिवाइड कर दूंगा जैसे कि मैंने पहले बता दिया। सबसे पहले बेटा हम इसके रिवीजन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड। तो मैं अब आपको रोज या तो थोड़े थोड़े पेज दे दिया करूंगा, उनमें जो डाउट होगा पहले मैं आपके डाउट ले लूंगा, देन नेक्स्ट डे मैं आपको उसके उनके रिगार्डिंग क्वेश्चन दूंगा, फिर आपने सॉल्व करके उनके आंसर ग्रुप में सेंड करना है, ठीक है बेटा। Thank you for today.